Hello friends, welcome to study news. आज इस वीडियो में हम लोग 9 और 10 जुलाई के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे जो एग्ज़ाम से रिलेटेड हैं। So let's start. First question है, कौन से दो देश रुबेला और खसरा को ख़त्म करने वाले दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के पहले दो देश बन गए हैं? ऑप्शंस हैं इंडिया और चाइना, इंडिया और पाकिस्तान, भूटान और नेपाल, मालदीव और श्रीलंका। तो अभी मालदीव्स और श्रीलंका 2023 के लक्ष्य से पहले ही खसरा और रुबेला दोनों को ख़त्म करने वाले दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के पहले दो देश बन गए हैं। इसलिए इसमें उत्तर ऑप्शन डी मालदीव्स और श्रीलंका सही है। किसी देश को खसरा और रुबेला मुक्त, खसरा मतलब मीजल्स और रुबेला मुक्त देश तब घोषित किया जाता है जब वेल परफॉर्मिंग सर्विलेंस सिस्टम को तीन साल तक कोई एंडेमिक ट्रांसमिशन की एविडेंस न मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड 2020 के शीर्ष प्रचारक के सम्मान से सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस है सचिन अवस्थी, पूजा राय, संग्राम सिंह और गिरीश मेहता। तो नेशनल मीडिया क्लब के अध्यक्ष सचिन अवस्थी को ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड 2020 के तहत शीर्ष प्रचारक सम्मान मिला है। सचिन अवस्थी 35 विभिन्न देशों और सात महाद्वीपों में नामांकित 100 पुरस्कार विजेताओं में से एक हैं। ये अवार्ड समाज और दुनिया को बेहतर बनाने के लिए निस्वार्थ रूप से काम करने के लिए दिया जाता है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सचिन अवस्थी सही है। अगला प्रश्न है, इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन AIBA द्वारा जारी विश्व रैंकिंग के अनुसार पुरुषों के बावन किलो वर्ग भार में किसे पहला स्थान प्राप्त हुआ है? ऑप्शंस हैं कविंद्र सिंह बिष्ट, दीपक, अमित पंघाल, शिवा थापा। तो अभी हाल ही में इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन द्वारा जारी विश्व रैंकिंग के अनुसार पुरुषों के बावन किलोग्राम भार वर्ग में अमित पंघाल को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। ये सिल्वर मेडल विनर बॉक्सर हैं जो बावन किलो भार वर्ग में पहले स्थान पर हैं और ये पहले स्थान का दावा करने वाले एकमात्र भारतीय हैं। और महिलाओं में दूसरे स्थान पर विश्व की सिल्वर मेडल विजेता मंजू रानी 48 किलोग्राम वर्ग में हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस बैंक ने नाबालिगों के लिए बचत खाता योजना शुरू की है? ऑप्शंस हैं Axis bank, Fino bank, HDFC bank और एसबीआई बैंक। तो अभी फिनो पेमेंट बैंक लिमिटेड ने 10 से 18 वर्ष की आयु के नाबालिगों के लिए बचत खाता शुरू करने की घोषणा की है।
बैंक शुरुआत में उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश में, फिर धीरे धीरे अन्य राज्यों में भविष्य बचत खाता शुरू करेगा। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी फिनो बैंक सही है। फिनो बैंक का मुख्यालय मुंबई में है। इसकी स्थापना 13 जुलाई 2006 को हुई थी और वर्तमान में इसके सीईओ ऋषि गुप्ता हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड चॉकलेट डे कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं चार जुलाई, पाँच जुलाई, छः जुलाई और सात जुलाई। वर्ल्ड चॉकलेट डे सात जुलाई को मनाया जाता है। ये दिवस 2009 से विश्व स्तर पर मनाया जा रहा है और कुछ लोग ये भी मानते हैं कि 1550 ईस्वी में यूरोप में चॉकलेट का आगमन हुआ था, तो इसलिए इसमें उत्तर ऑप्शन डी सात जुलाई सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री सुरेश अमोनकर का कोविड 19 के संक्रमण से मृत्यु हो गई है? ऑप्शंस हैं महाराष्ट्र, केरल, गोवा और आंध्र प्रदेश। तो गोवा राज्य के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री सुरेश अमोनकर का कोविड 19 के संक्रमण से मृत्यु हो गई है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी गोवा सही है। अमोनकर 1999 और 2000 के चुनावों में पाले विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से गोवा विधानसभा के लिए चुने गए थे। गोवा की राजधानी पणजी है। गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हैं और गवर्नर सत्यपाल मलिक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य को 100 परसेंट गैस कनेक्शन वाला पहला राज्य घोषित किया गया है? ऑप्शंस हैं हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और गोवा। तो हिमाचल प्रदेश देश का पहला राज्य बन गया है जहां 100 परसेंट घरों में एलपीजी कनेक्शन है। केंद्र सरकार की प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं को मुफ्त में गैस कनेक्शन प्रदान किया गया है। राज्य सरकार ने केंद्र की योजना के अंतर्गत नहीं आने वाले परिवारों को कवर करने के लिए राज्य में हिमाचल गृहिणी सुविधा योजना शुरू की थी। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए हिमाचल प्रदेश सही है। हिमा, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर हैं और गवर्नर बंडारू दत्तात्रेय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश में संस्कृत विद्यालय का निर्माण किया है? ऑप्शंस हैं भूटान, नेपाल, मालदीव्स और इंडोनेशिया। तो नेपाल के ईलम में श्री सप्तमयी गुरुकुल संस्कृत विद्यालय का उद्घाटन किया गया। बरबोट ग्राम विकास समिति ने संस्कृत विद्यालय के लिए नेपाली रुपए 31 मिलियन की लागत से नेपाल भारत मैत्री विकास सहयोग कार्यक्रम के तहत बनाया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी नेपाल सही है। नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की गोल्डन बर्ड विंग तितली को भारत की सबसे बड़ी तितली का खिताब मिला है? ऑप्शंस हैं मिजोरम, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और मेघालय। तो अभी हाल ही में उत्तराखंड की गोल्डन बर्ड विंग तितली को भारत की सबसे बड़ी तितली का खिताब मिला है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी उत्तराखंड सही है। इन तितलियों के पंखों की लंबाई एक सौ चौरानवे मिलीमीटर होती है। आखिरी क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट इंडिया ने किसे पब्लिक सेक्टर का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है? ऑप्शंस हैं मनीष प्रकाश, नवतेज पाल, करण बाजवा और अनंत जैन। तो माइक्रोसॉफ्ट इंडिया ने नवतेज पाल को पब्लिक सेक्टर का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी नवतेज पाल सही है। माइक्रोसॉफ्ट इंडिया प्राइवेट लिमिटेड एक अमेरिकी सॉफ्टवेयर कंपनी माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन की सहायक कंपनी है, जिसका मुख्यालय भारत के हैदराबाद में है। इसकी स्थापना 1988 में हुई थी। तो ये थे आज के important question. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.